Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। यूजीसी की गाइडलाइन पर सुप्रीम कोर्ट आज सुना सकता है फैसला। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी के दिशा निर्देशों के अनुसार फाइनल ईयर की परीक्षाएं आयोजित करवाई जाएंगी या नहीं, यह बात सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर निर्भर है। उम्मीद है कि आज 24 अगस्त 2020 को सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर अपना फैसला सुना देगा। इससे पहले 18 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट मामले में सुनवाई पूरी करके फैसला सुरक्षित रख लिया था। अदालत ने सभी पक्षों को अंतिम दलीलें लिखित में पेश करने के लिए तीन दिन का वक्त और दिया था। परीक्षाएं रद्द होने की संभावनाएं कम। सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से जेई और नीट परीक्षाओं को स्थगित करने की मांग वाली याचिका हाल में ही खारिज कर दी थी, उससे अंदाज लगाया जा सकता है कि विश्वविद्यालयों की फाइनल ईयर की परीक्षाएं भी रद्द नहीं होंगी। हालांकि इस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला का ही इंतजार करना होगा। यूजीसी ने 6 जुलाई को जारी की संशोधित गाइडलाइंस। आपको बता दें कि यूजीसी ने 6 जुलाई को संशोधित गाइडलाइन जारी की थी, जिसमें सितंबर अंत तक सभी कॉलेजें और विश्वविद्यालयों की स्नातक और पैरास्नातक फाइनल परीक्षाओं करवाना अनिवार्य बताया गया था। यूजीसी की इसी गाइडलाइंस को देश भर के विभिन्न विश्वविद्यालयों के छात्रों की ओर से सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। कोरोना संक्रमण के डर से परीक्षाएं रद्द करने की मांग। यूजीसी द्वारा फाइनल ईयर की परीक्षाएं अनिवार्य करने वाले दिशा निर्देशों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर छात्रों की ओर से कहा गया है कि देश भर में कोरोना संक्रमण बढ़ता जा रहा है, ऐसे में परीक्षाएं करवाने से छात्रों के स्वास्थ्य जीवन को खतरे में डालना होगा। अतः यूजीसी की गाइडलाइन को यद रद्द कर बिना परीक्षा के रिजल्ट घोषित करने का निर्देश दिया जाए। खासकर दिल्ली और महाराष्ट्र सरकार ने इस मामले पर अपनी चिंताएं जाहिर की हैं। इन सरकारों ने दलील दी है कि ऐसे हालत में परीक्षाएं आयोजित करना संभव नहीं होगा। तो दोस्तों, इस पर सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला आ सकता है। जैसे ही इसका डिसीजन आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।